जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है दोस्तों आप सब बहुत अच्छे से होंगे। स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। आइए इस वीडियो में हम बात करते हैं Lucknow university BEd third semester के सेकंड पेपर का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल जो कि पिछले पाँच सालों में कम से कम तीन बार आपसे पूछा गया है। वो क्या है दोस्तों? पाठ्यक्रम और पाठ्यचर्या में अंतर। किसकी बात कर रहे हैं? लखनऊ यूनिवर्सिटी के बीएड थर्ड सेमेस्टर के सेकेंड पेपर में यह सवाल पूछा जाता है। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि पाठ्यक्रम और पाठ्यचर्या में क्या अंतर है। बहुत ही शॉर्ट्स वीडियो में एक चीज़ बच्चों की अक्सर कन्फ्यूज़न हो जाती है कि वो curriculum और syllabus के हिंदी में कन्फ्यूज़न हो जाती है। तो पाठ्यक्रम को ही हम curriculum कहते हैं, याद रखिएगा। कई बार तो वेबसाइट्स पे भी और कई बार किताबों में इसको मिसप्रिंट कर दिया जाता है। इसका रेफरेंस के लिए मैं बता दूं कि बीएड में एक सब्जेक्ट होता है जिसे हम कहते हैं नॉलेज एंड curriculum, ज्ञान एवं पाठ्यक्रम। तो curriculum का मतलब पाठ्यक्रम। चलिए तो इसके अंतर को देखेंगे। पहले हम एक बार शॉर्ट टर्म में समझ लेते हैं कि curriculum क्या होता है, राइट। देखिए curriculum का मतलब कि आपके जैसे curriculum को कनिंघम ने कहा था कि curriculum क्या है, पाठ्यक्रम एक साधन है जिससे एक शिक्षक अपने विद्यालय में बच्चों के भविष्य का निर्माण करता है, बच्चों को अपने आदर्शों के अनुसार उनको चित्रित करता है। curriculum का मतलब ये होता है दोस्तों कि स्कूल के अंतर्गत वो संपूर्ण गतिविधियाँ, जैसे आप स्कूल में एंटर करते हैं, अब उसके बाद से आपका प्रेयर कब होगा, आपके लंच कब होंगे, आपका क्लासेस कब होगा और आपका syllabus क्या रहेगा, कौन से टीचर आपको पढ़ाएंगे, कब आपका एग्ज़ाम होगा, कब आपकी छुट्टी होगी, कब आपको टूर जाना है, हर एक चीज़ दोस्तों, हर एक चीज़ के अंतर्गत ये जो परिसीमा होती है दोस्तों, जो रेस कोर्स यानी कि वो जो घेरा होता है उसको हम curriculum कहते हैं। curriculum का ये जो वर्ड है ना क्यूरेरे, ये लैटिन वर्ड से लिया गया है जिसका मतलब होता है रेस कोर्स, यानी कि इसी के अंतर्गत आपको क्या करना है, अध्ययन करना है। वहीं syllabus की बात करें तो syllabus curriculum का एक छोटा सा हिस्सा होता है, curriculum का ही हिस्सा होता है syllabus, जो कि मोस्टली और मेनली फोकस करता है आपके पढ़ाई से कि आपको पढ़ना क्या है, आपको नॉलेज किस चीज़ का लेना है। जबकि curriculum आपको ये बताता है कि आपकी पूरी गतिविधि कैसे होगी, आपके अंदर वो खेल भावना का विकास करना, आपकी फिजिकल, इमोशनल, कॉग्निटिव, मेंटल, हर एक प्रकार का डेवलपमेंट curriculum तय करता है, जबकि नॉलेज बेस्ड आपका syllabus तय करता है, राइट। तो अब आइए इसको हम डिफरेंस देखते हैं और कैसे लिखना है आपको एग्जाम्स में, यहाँ पे थोड़ा पॉइंट आउट करते हैं। तो पाठ्यक्रम और पाठ्यचर्या के अंतर में आप इस तरीके से लिख सकते हैं कि पाठ्यक्रम और पाठ्यचर्या syllabus का अर्थ अक्सर एक ही रूप में देखा जा रहा है, परंतु असल मायने में ये एक दूसरे से अलग हैं, एक दूसरे से विपरीत है। पाठ्यक्रम और पाठ्यचर्या में अंतर, जहाँ पाठ्यक्रम शिक्षण का पाठ्य जहाँ पाठ्यक्रम शिक्षण क्रिया का एक विस्तृत रूप है, ये क्या भाई ब्रॉडर सेंस में एक विस्तृत रूप है, वही पाठ्यचर्या पाठ्यक्रम का एक संकुचित रूप है, पाठ्य curriculum का एक छोटा सा हिस्सा है जिसे हम syllabus कहते हैं। जहां पाठ्यक्रम का निर्माण बड़ी मात्रा में होता है, वहीं पाठ्यचर्या का निर्माण पाठ्यक्रम के आधार पर किया जाता है। आपके पाठ्यक्रम के आधार पर ही आपके syllabus का निर्माण किया जाता है। अब यहाँ से डिफरेंसेस आपके शुरू होंगे, एक एक करके आप इसको यहाँ पर लिखते जाएंगे।
curriculum के जरिए छात्रों का सार्वत्रिक विकास किया जाता है। मैंने बताया आपको, आपके फिजिकल, आपके मेंटल, आपके इमोशंस, आपके कितना सपोर्टिव हैं, आप कितने कोऑपरेशन आपके अंतर्गत आता है, तो ये सारी चीज़ें। जबकि पाठ्यचर्या syllabus द्वारा छात्रों के नॉलेज पक्ष पर, ज्ञानात्मक पक्ष पर अधिक बल दिया जाता है, राइट। पाठ्यक्रम का क्षेत्र विस्तृत होता है, अर्थात इसका विकास व्यापक रूप में होता है, जबकि पाठ्यचर्या या पाठ्य वस्तु का निर्माण संकुचित होता है, नैरो सेंस में होता है। तो curriculum एक ब्रॉडर सेंस है, जबकि syllabus क्या है भाई, एक नैरो सेंस है। बहुत अच्छा। पाठ्यक्रम का निर्माण विद्यालय के प्रशासन एवं विद्यालय की व्यवस्था को ध्यान में रखते हुए किया जाता है, जबकि पाठ्यचर्या या पाठ्य वस्तु का निर्माण सिर्फ शिक्षण क्रियाओं के लिए किया जाता है। समझ में आ गई बात, आपको पढ़ना क्या है, आपको syllabus क्या है इसके। जबकि पाठ्यक्रम का निर्माण दोस्तों विद्यालय के प्रशासन एवं विद्यालय की व्यवस्था को ध्यान में रखते हुए किया जाता है। विद्यालय का प्रशासन एवं विद्यालय की व्यवस्था का मतलब जैसे आपको क्या ड्रेस पहनकर आना है, ये डिसाइड आपका स्कूल मैनेजमेंट करेगा, ठीक है। ये syllabus से मतलब नहीं है। जैसे मान लीजिए सीबीएसई एक हमारा syllabus है, ठीक है, तो सीबीएसई का syllabus हर एक सीबीएसई स्कूल में इक्वल हो सकता है, लेकिन जरूरी है कि हर सीबीएसई स्कूल के बच्चे एक ही ड्रेस पहने, नहीं। तो ड्रेस पहनना आपका क्या है, curriculum का हिस्सा है। आपको पढ़ना क्या है, ये syllabus का हिस्सा है। तो सभी लोग अपने अपने अनुसार वो curriculum बनाते हैं, ड्रेस क्या पहनना है, कितने बजे आना है, क्या है। इसलिए आप अक्सर देख सकते हैं सीबीएसई में कोई आठ बजे बुलाता है, कोई साढ़े आठ बजे, कोई साढ़े, तो ये क्या है भाई, curriculum आपका कहाँ पे विद्यालय की व्यवस्था को ध्यान में रखते हुए बनाया जाता है। चलिए, जबकि पाठ्य पाठ्यचर्या यानी कि syllabus किसके हिसाब से, आपके शिक्षण के हिसाब से बनाया जाता है। पाठ्यचर्या यानी कि syllabus के अंतर्गत विषय वस्तु एवं शिक्षण विधियों एवं सहायक सामग्री को ध्यान में रखते हुए इसका निर्माण किया जाता है। Got it, very good. इसी तरीके से आपको लिखते हुए चलना है। अब आइए इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, पाठ्यक्रम का उद्देश्य सामाजिक परिवर्तन लाना एवं शिक्षा व्यवस्था में सुधार लाना है और इसी के अनुसार उद्देश्यों का चयन किया जाता है। ठीक है, पाठ्यक्रम ये भी देखता है, curriculum ये भी देखता है कि बच्चे के अंदर सोशल, सोशल अवेयरनेस कितना आ रहा है, वो समाज को कितना समझ रहा है, समाज को कितना कंट्रीब्यूट कर रहा है, कहीं उसके अंदर कोई जाति को लेके भेदभाव तो नहीं, कहीं उसके अंदर किसी धर्म को लेके भेदभाव तो नहीं, कहीं वो अपने देश को समझ रहा है अभी कि नहीं समझ रहा है। ठीक है, जबकि पाठ्यचर्या का उद्देश्य का निर्धारण छात्रों के स्तर, उनकी रुचि, उनके विद्यालय के प्रशासन के अनुसार किया जाता है। और पाठ्यचर्या syllabus क्या करता है, syllabus जो भी हमने बनाया है वो बच्चों को पढ़ाया जाता है। अब उसमें हम ये भी देखेंगे कि बच्चों का इंटरेस्ट किस में है, बच्चे किस तरीके से पढ़ना चाहते हैं, बच्चों की रुचि क्या है। पाठ्यचर्या दोस्तों संपूर्ण, मैंने बताया ब्रॉडर सेंस में, तो पाठ्यक्रम का ये भी काम है, curriculum का ये भी काम है कि वो समाज को भी देखे कि समाज के लिए वो बच्चा कितना उपयोगी है। ठीक है, चलिए कुछ और छोटे छोटे पॉइंट है, ये वीडियो बहुत लंबी नहीं होने वाली है। पाठ्यक्रम द्वारा सामाजिक स्वार्थ को प्रथम स्थान दिया जाता है और पाठ्यचर्या पाठ्य वस्तु का उद्देश्य छात्रों का ज्ञानात्मक पक्ष पे होता है। समझ गए, पाठ्यक्रम में सामाजिक स्वार्थ को प्रथम स्थान दिया जाता है। पाठ्यक्रम का क्षेत्र व्यापक है और पाठ्यचर्या पाठ्य वस्तु का क्षेत्र संकुचित है। चलिए बहुत अच्छा, अगर आप चाहें तो कुछ इस तरीके से भी लिख सकते हैं। लास्ट में एक निष्कर्ष पॉइंट आप लिख सकते हैं कि पाठ्यचर्या या पाठ्य वस्तु पाठ्यक्रम का ही भाग है, syllabus जो होता है वो curriculum का ही भाग है।
एक अंग होता है। पाठ्यक्रम शब्द का प्रयोग व्यापक रूप, ब्रॉडर सेंस, व्यापक रूप में किया जाता है, जबकि पाठ्यचर्या पाठ्य वस्तु का संकुचित रूप में किया जाता है। पाठ्यक्रम का आधार समाज और विद्यालय प्रशासन होता है, वहीं पाठ्य वस्तु या पाठ्यचर्या का आधार शिक्षण के दौरान पढ़ाई जाने वाली विषय वस्तु होती है। तो ये हो गई बहुत ही शॉर्ट नोट्स में आपके पाठ्यक्रम और पाठ्यचर्या में अंतर। मैं आशा करता हूँ आपको समझ आया होगा। मैं आशा करता हूँ ये थोड़ी वीडियो सहायक होगी आपके एग्जाम्स पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर एग्जाम में आता है तो आप इसी आधार पर लिख सकते हैं, ठीक है। सो बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। पसंद आई वीडियो तो लाइक कर दीजिएगा, नए जुड़े चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने अन्य दोस्तों तक शेयर कर दीजिएगा। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलेंगे आपके दूसरे वीडियो में किसी अन्य इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ। तब तक अपना खूब ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत।